नमस्कार दोस्तों, मैं शिवशंकर और मैं भुजपुर गांव में आया हुआ हूँ। यहाँ पे एक फार्म है जो बहुत ही बेहतरीन तरीके से बनाया गया है, लेकिन थोड़ी बहुत गलतियाँ जो हमारे से होती हैं तो समय पर कुछ काम नहीं कर पाते या मौसम की जो आपदा आ जाती है उस चीज़ को हम दिखा रहे हैं, ताकि जो भी इसका नेगेटिव इम्पैक्ट नहीं है, ताकि जो भी आदमी पशुपालन करना चाहते हैं और जो फार्म बनाते हैं तो वो ध्यान से समझ सके कि इस तरह की प्रॉब्लम अगर होती है तो हमें क्या करना चाहिए। तो जिनका ये फार्म है उनसे मैं आपको मिलवाता हूँ और परिचय दिलवाता हूँ और समस्या जो है वो क्या है वो भी मैं आपको बताने का प्रयत्न करूँगा। तो नमस्कार भाई साहब, पहले आप थोड़ा अपना परिचय दीजिए हमारे दर्शकों को।
नमस्कार भाई साहब मेरा नाम महेश गड्डी है और मैं दस साल से ये गायों का ही काम कर रहा हूँ।
जी। अच्छा जी, तो आप गायें और मतलब भैंसें भी रखते हैं?
गाय भैंस साथ में रखता हूँ।
अच्छा जी, तो आपके पास टोटल कितनी गायें भैंसें होंगी जी?
मेरे पास अस्सी से ज़्यादा गाय है और तो पंद्रह बीस भैंसे है।
अच्छा जी, तो अच्छा जी, अब अपने मुद्दे पे आ जाते हैं अपन।
ठीक।
तो जैसे आप बता रहे थे कि बारिश की वजह से अपने को समस्याएं आ रही हैं कुछ, तो जो जो समस्याएं हैं जी वो थोड़ा डिटेल में बताइए, क्या क्या समस्याएं आई जी बारिश की वजह
जल्दी बारिश से जो समस्या आ रही है वही देखते हैं। हमारे को जल्दी से बारिश होने के कारण ये प्रॉब्लम आ गया खाद का। एक साल से जो हम साथ में जो खाद निकालते हैं वही खाद नहीं निकल नहीं पाए और जल्दी से बारिश हो गई, इसलिए थोड़ा हमको दिक्कत आ गया है।
जी। अच्छा अच्छा, बारिश जल्दी हो गई। अच्छा जी, अब दिक्कत बताइए जी क्या क्या हुई जी, वो सारी समझाओ।
हाँ। ये खाद के कारण जो ये खाद वो बिक गया है और उसमें पानी की समस्या आ गई तो गायों को भी तकलीफ होती है बैठने के लिए, रहने के लिए और खिलाने के लिए, वही दिक्कत हमारे को है।
अच्छा जी। हाँ हाँ। जी जी। अच्छा, अभी ये जैसे फार्म है आपका और इस फार्म में ये जो पीछे हम देख रहे हैं ये जगह जो है इसमें खाद थी एक साल से।
हाँ। हाँ। हाँ, एक साल से पूरे साल की खाद हम एक बार ही निकालते हैं।
अच्छा, अभी आप निकालने वाले थे कि बारिश पंद्रह दिन पहले आ गई।
हाँ, निकलने वाले थे। दस पंद्रह दिन पहले आ गई बारिश,
अच्छा, तो अब उससे समस्या क्या हुई कि ये सारी भीग गई।
सब बिक गई और खाद निकल नहीं पाए, इसलिए गायों की भी परेशानी हो गई, हमको भी परेशान हो गए।
अब अच्छा जी, गाय भैंसों को परेशानी हो रही है बैठने में और अपन तो परेशान होंगे ही, वो परेशान हो गए तो <laughs> तो तो अच्छा जी, अब जैसे ये यहाँ पे परेशानी हो रही है अपने को, ये भाई खाद हो गई, तो अब इसका कैसे करोगे जी इसको मैनेज आप इसको कैसे निकालेंगे?
हाँ, गाय भैंसों को परेशानी बैठने में हाँ, हो ही जाता है। हाँ। इसको तो अभी क्या है, लोडर लगा के ट्रैक्टर लगा के निकाल लेंगे।
अब इसको गीली को ही निकालोगे?
हाँ, गीली को निकालना पड़ेगा तो इसको भी महंगाई भी बढ़ेगी और मजदूर भी खर्च ज़्यादा आ जाएगा
अच्छा जी। हाँ हाँ हाँ, सही बात है। तो एक एक ये समस्या हो गई मैंने, जो ये अपनी खाद जो भीग गई ना, इसकी वजह से क्या है अब इनको उठाने का जो खर्चा है वो ये मान लो तीन गुना बढ़ जाएगा लगभग।
वो भी ज़्यादा हो जाएगा,
पहले ये अगर बिल्कुल लाइट वेट होता, बिल्कुल हल्का होता, सूखा हुआ होता, तो इसी सामान को उठाने में शायद इनको भाई आ, आ, कोई प्रॉब्लम नहीं होती।
प्रॉब्लम नहीं रहती।
कितने मजदूर लगाते थे जी पहले आप?
हमारे का तो क्या लोडर्स लगाते जो आधे घंटे में काम हो जाता है वो तो डेढ़ दो घंटे हो जाएगा लोडर के।
हाँ, तो लोडर के हिसाब से जो भी लोडर का आधे घंटे का खर्चा था, अब वो मान लो दो से ढाई घंटे का हो जाएगा, क्योंकि इसमें वजन बहुत ज़्यादा हो गया है, इसने पानी सोख लिया खाद ने।
हम्म, ढाई घंटे का हो जाएगा
हालांकि हाँ, और इसको अच्छे से ना उठा सकते गीला होने की वजह से।
और गीला होने के कारण उठा भी नहीं सकते अच्छी तरह। हाँ।
एक समस्या तो ये होगी जी।
ये हो गई
तो इस तरह का आप ध्यान रखें, जब भी आपको ऐसा लग रहा है बारिश का मौसम आ रहा है तो सबसे पहले खाद फार्म से साफ करें और फार्म को जल्दी से साफ सुथरा रखें।
तो थोड़ा जल्दी ही यही काम कर लीजिए।
जब ये कर लेंगे साफ सुथरा, तब हम इसका एक अलग से वीडियो फिर बनाएंगे उसके बारे में भी आपको दिखाएंगे। अच्छा जी, अब दूसरी समस्या पे आ जाते हैं जी। तो अभी जैसे अपने को गाय भैंसे जो अपनी हैं तो उनको आप कैसे मैनेज करते हो? जो यहाँ पे तो बैठने की जगह नहीं रही।
अब इधर नहीं बैठ दूसरी जगह अलग से रखना पड़ता है और उसके लिए तो अलग से खर्चा भी लगता है और दूर जगह पर ले जाने के लिए भी आदमी ज़्यादा चाहिए और उसके लिए जो वाड़ा बाड़ा बनाता है उसमें भी खर्चा लगता है उधर ले जाने के लिए।
जी जी। जी जी। जी जी। हाँ। हाँ मतलब ए, एक तो ये खर्चा बढ़ गया भाई, एक आदमी तो अब उनको रखने के लिए चाहिए जो फार्म पे संभाल सकता था वो वो आदमी, हाँ ए, वो उसको तो फार्म संभालना ही पड़ेगा, प्लस में आपको एक आदमी और चाहिए जो उनको रखेगा।
हाँ। एक आदमी तो उसके लिए रखे। हम्म। वो दूसरी जगह जाना पड़ता है। हाँ। हाँ संभालना पड़ेगा। एक आदमी और चाहिएगा और दूसरी जगह पे ले जाने के लिए भी आने जाने के लिए भी दिक्कत रहेगी। दूध निकालने वाली गायों को क्या टाइम लगेगा ज़्यादा और उधर सगवड़ भी नहीं होगी, छाया की नहीं होगी, पानी की नहीं होगी, खाने के लिए भी कैसे खिलाएंगे, सभी दिक्कत आ जाती है।
हाँ सही बात। हाँ हाँ। सही बात है। हाँ बहुत सारी समस्याएं, खाने की समस्याएं आएंगी, उनका जो रूटीन है वो बिगड़ गया और दूध वगैरह निकालने का जो समय था वो भी गड़बड़ हो जाता है।
हाँ। पानी की आ जाएगी, बिगड़ गए, वो बिगड़ गए, दूध भी कम कर जाए गाय।
दूध भी कम कर रही हैं गायें, ऐसा बता रहे हैं कि क्यों यहाँ पे अच्छे से रह नहीं पा रही हैं। अच्छा जी, आपके पास कितनी ज़मीन है?
हमारे पास ज़मीन तो बहुत सारी है लेकिन तबेले के लिए तो जो जरूरी है वही रखनी पड़ती है ना ज़मीन।
हाँ सही बात है। नहीं जैसे अभी जो आपके पास ज़मीन होगी जी, आप वहाँ पे ले जाते होगे अपनी गायों को चराने के लिए?
हाँ। और दस पंद्रह एकड़ तो हम हम चराने के लिए तो जो खुली ज़मीन है ना उसके उधर उधर ही ले जाते, लेकिन उधर कभी धूप की समस्या होती, कभी बारिश की समस्या आ जाती है, ऐसे तो तकलीफ
अच्छा, उधर ले जाते। जी जी। तो देखो दोस्तों यहाँ पे क्या है, कच्छ का जो बहुत बड़ा रीज़न है और यहाँ पे चराने के लिए बहुत सारी जगह जो खुली पड़ी हुई है, तो यहाँ पे इनको ज़्यादा दिक्कत नहीं आती है, आराम से चरा लेते हैं। लेकिन अगर आपके क्षेत्र में अगर ऐसी जगह नहीं है और बारिश आने वाली है तो इस तरह की समस्या से निजात पाने के लिए आप पहले ही इस खाद वगैरह को निकाल के और अपने फार्म को अच्छे से मेंटेन कर सकते हो और उसकी साफ सफाई रख सकते हो।
परेशानी कम हो जाती।
धन्यवाद दोस्तों। इसी तरह के और वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्रेस कर लें ताकि आने वाले वीडियोस के नोटिफिकेशन मिलते रहें। और इसी तरह की समस्याएं अगर और भी कोई होगी तो हम ज़रूर आपके आगे प्रदर्शित करना चाहेंगे। हमारे साथ इन्होंने जो डिस्कस किया वो सिर्फ इसीलिए किया ताकि इस तरह की समस्याएं किसी और फार्मर को ना आए।